सत्तर के दशक में सलीम जावेद के फिल्मों में अक्सर एक दृश्य होता है। कॉलेज की किसी लड़की को कुछ गुंडे छेड़ रहे होते हैं और एकाएक एक युवक की एंट्री होती है और वो सभी गुंडों से उस लड़की को बचा लेता है। फिर वो हीरो बन जाता है और पूरी कहानी उसी के इर्द गिर्द घूमने लगती है। फिल्मों की कहानी अक्सर हमारे जीवन से प्रभावित होती है। ऐसा ही, ऐसी ही एक घटना गोंडा के एक कॉलेज के सामने हो रही थी। कॉलेज के कुछ उडंड टाइप के लड़के, कुछ गली मोहल्ले के गुंडे कुछ लड़कियों को छेड़ रहे थे। तभी एक युवक वहां से गुजर रहा होता है अपनी मोटरसाइकिल से। मोटरसाइकिल रोकता है और फिर उन गुंडों से पूछता है कि तुम इस तरह की अभद्रता क्यों कर रहे हो। वो समझाने की कोशिश करता है, लेकिन बदमाश समझते नहीं, उलझ जाते हैं और उसके बाद अकेले वो युवक उन तीन चार बदमाशों की जमकर पिटाई करता है। वो लंबे चौड़े कद काठी का वो युवक उन सब से उस लड़की को बचाता है। फिर वो लड़की ये कहानी कॉलेज की दूसरी लड़कियों से बताती है। आगे चल के वही युवक गोंडा के उस कॉलेज का छात्र संघ का चुनाव जीत जाता है। जी, हम बात कर रहे हैं छह बार भारत के सांसद रहे बृजभूषण शरण सिंह की, जिनके ऊपर अब आरोप लग रहा है कि उन्होंने यौन शोषण किया है। एक नहीं, दो नहीं, सौ नहीं, हजारों लड़कियों के साथ। ये आरोप उन पे भारत को सम्मान दिलाने वाली भारत की कई महिला पहलवानों ने लगाया है। ये आरोप जिनने लगाया है उसने तिरंगे का सम्मान बढ़ाया है और उनके साथ बाद में खड़े हो गए बजरंग पुनिया जैसे पहलवान, साक्षी मलिक जैसे पहलवान ने उन पे जब ये आरोप लगाया तो कैमरे के सामने रोने लगी। उनका आरोप है कि सांसद ब्रजभू-, बृजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी हो और ये मांग वो लंबे समय से करते रहे। सवाल यह है कि जिन महिला पहलवानों ने देश का इतना सम्मान बढ़ाया, वो जब जंतर मंतर पर रोने लगी और कहा कि एक नहीं, दो नहीं, दस नहीं, सौ नहीं, हजारों महिलाओं के साथ इस सांसद ने, बृजभूषण शरण सिंह ने कई बार यौन शोषण किया, अकेले में बुलाया करता था। तो लोगों को ये लगा कि सरकार इस पे कार्रवाई क्यों नहीं कर रही है। अक्सर ये माना जाता है कि एक दाग, एक मछली पूरे समंदर, पूरी नदी को गंदा कर देती है। तो इस बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर कार्रवाई मोदी सरकार क्यों नहीं कर रही? देश के सूचना एवं प्रसारण मंत्री और खेल मंत्री लगातार अनुराग ठाकुर ने बारह-बारह घंटे तक इन महिला रेसलरों से बातचीत की। इन महिला रेसलरों ने कई बार प्रयास किया कि इसकी राजनीतिक हस्तक्षेप ना हो, लेकिन धीरे-धीरे कई बाहुबली अपने अतीत के पप्पू यादव जैसे लोग भी यहाँ अपनी दाल गलाने के लिए पहुँच गए। लेकिन बार-बार केंद्र की सरकार द्वारा अपने सांसद के ऊपर कार्रवाई ना करना खलता था। लेकिन मैंने कहानी ये सुनाई कि जिस ब्रज की कहानी ऐसी हो कि वो महिलाओं को बचाता हो, वो एक घटना नहीं थी। उनके ऊपर उनका पूरा जीवन ऐसे ही रहा कि वो विद्रोही रहे, अन्याय के खिलाफ बोलने वाले रहे। जब वो समाजवादी पार्टी के कुछ गुंडों के साथ उनके मुठभेड़ में जब तीन चार लोग के साथ उनके साथी 80 के दशक के शुरुआत में ही 1983 में उनके तीन साथियों पर कुछ लोगों ने हमला कर दिया तो उन्होंने गोली चला दी। ये ब्रिज ने खुद एक इंटरव्यू में स्वीकार कर लिया, जो आमतौर पे कोई स्वीकारता नहीं है। महत्वपूर्ण ये है कि इस कहानी समझने को कि आखिर इस ब्रिज की कहानी क्या है जिस पर narendra modi की सरकार कार्रवाई करने से, हाथ डालने से डरती थी। तो आपको थोड़ा और पीछे जाना पड़ेगा। 8 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को जन्मे ब्रिज की कहानी ये है कि उनके चार भाई थे। जमीन जायदाद पारिवारिक कलेश में तीन की हत्या कर दी गई, तो उनका पालन पोषण गुप्त तरीके से ननिहाल में हुआ और फिर वो वहीं पले बढ़े और एक संस्कारी युवक के रूप में रहे। कॉलेज की लाइफ की कहानी हमने सुनाई कि कैसे छेड़छाड़ में उन्होंने अपनी एक महिला साथी, अब कई कॉलेज की लड़की को बचाया, फिर वो हीरो हो गए और हीरो होते होते फिर वो चुनाव, छात्र संघ का चुनाव जीता।
और छात्र संघ के चुनाव जीतने के बाद वो गोंडा से गोंडा से गन्ना समिति का चुनाव भी उन्होंने 1987 में जीता। उसके बाद वो bjp में शामिल हो गए और bjp से विधानसभा का चुनाव लड़ा। सतासी में ही हार गए तो उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्हें गोंडा से लोकसभा का टिकट मिला और उस दौर में लोकसभा का टिकट लेकर के वो लोकसभा पहुंच गए। पहली बार वो सांसद बने। फिर 1992 में जब राम जन्मभूमि का आंदोलन चल रहा था तो सबसे पहला आरोप जो आपको लाल कृष्ण आडवाणी वर्सेज स्टेट का जो सुप्रीम कोर्ट तक केस पहुंचा, उसमें इसी बृजभूषण शरण सिंह का नाम था कि इसने फावड़ा चलाया, इसने तोड़फोड़ की। बाद में आडवाणी समेत तमाम लोगों में इस ब्रिज को भी छोड़ दिया गया। आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी, तमाम नेताओं के साथ इनके ऐसे ही संबंध थे। फिर इनका कद बढ़ता चला गया, आगे के चुनाव में ये जीतते चले गए। लेकिन एक दौर आया कि bjp ने इन्हें टिकट नहीं दिया। उस समय 1996 का था। बृजभूषण एक बार इस चुनाव में एक बार समाजवादी पार्टी से सांसद बन गए, लेकिन समाजवादी पार्टी से सांसद बनने के बाद ब्रिज अपनी राह अलग कर लिया। 2014 में एक बार फिर narendra modi और अमित शाह ने इन्हें bjp से टिकट दिया और 14 से फिर 19 दोनों बार ये भारतीय जनता पार्टी के सांसद रहे। मतलब इनका भरोसा, इन पर भरोसा केंद्रीय नेतृत्व को रहा। यही वजह है कि इनके ऊपर कार्रवाई करने से पुलिस भी घबराती थी। लेकिन महत्वपूर्ण ये है कि क्या इनका कैरेक्टर, कई सारे कई एफआईआर दिखाए जा रहे हैं कि इन्होंने, इनके ऊपर कई सारे एफआईआर हैं, इनके उप-, ये इनके ऊपर कई क्रिमिनल केसेस हैं। लेकिन बृजभूषण शरण को जानने वाले लोग बताते हैं कि चरित्र से ये बहुत स्ट्रांग रहे, सच बोलने वाले रहे। यही कारण है कि एक बार इन्होंने खुद स्वीकार की कि उन्होंने, इन्होंने हत्या कर दी थी एक व्यक्ति की। जब, जब खनन के ठेका ये लोग लेते थे और उस दौर में माफियाओं ने इनके एक दोस्त को मार दिया, तो उन्होंने तुरंत उसी पिस-, उन्होंने अपने पिस्टल से उस माफिया की हत्या कर दी। आमतौर पे ये कोई बताता नहीं है, लेकिन उससे भी रोचक कहानी आप जानकर अचंभित हो जाएंगे। दरअसल बृजभूषण शरण सिंह पर टाडा का केस लगा और टाडा के तहत बृजभूषण तिहाड़ जेल में बंद थे।
ये 1992 के फिर उस कांड से जुड़ता है राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विध्वंस से, क्योंकि उसमें इनका नाम था, इसीलिए कई अंडरवर्ल्ड के डॉन बृजभूषण शरण के पीछे पड़ गए। बात उस समय की है जब मस्जिद गिरने के बाद उन्नीस सौ बिरानवे में 22 नवंबर को मुंबई के जेजे अस्पताल में एक मरीज भर्ती होता है और उस मरीज पर एक दो नहीं 500 राउंड गोलियां चलाई जाती है। जेजे अस्पताल में जो मरीज होता है, जो मारा जाता है, वो अरुण गवली गैंग का होता है। और अरुण गवली गैंग के जिस बदमाश की हत्या जेजे अस्पताल में होती है, उस पर आरोप लगता है कि इसने इब्राहिम पारकर की हत्या की है। इब्राहिम पारकर कौन था? इब्राहिम पारकर दाऊद इब्राहिम का बहनोई था। उसकी हत्या अरुण गवली गैंग के लोगों ने की थी। इसमें बड़े ही शातिराना तरीके से दाऊद इब्राहिम गैंग के लोगों ने जिस पर जो आरोप लगाया वो बृजभूषण शरण सिंह और Uttar Pradesh के एक नेता कल्पनाथ मिश्र पर लगाया। कल्पनाथ मिश्र संग बृजभूषण शरण सिंह का नाम भी आया और टाडा के तहत इन सब पर मुकदमा चला। उस समय केंद्र में congress की सरकार थी और जब उनके ऊपर टाडा के तहत मुकदमा चला, वो तिहाड़ जेल में बंद रहे। वो भारत के सांसद थे और टाडा के तहत तिहाड़ में बंद थे। जानते हैं उस समय में जब वो तिहाड़ में बंद थे, उसी समय में उनके पास 30 मई 1996 को एक चिट्ठी आती है। वो चिट्ठी, उस चिट्ठी में लिखा है, जो तिहाड़ में एक चिट्ठी आती है, वो चिट्ठी मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूं। उस चिट्ठी में है, प्रिय बृजभूषण जी, सप्रेम नमस्कार, आपका समाचार मिला, नए सिरे से जमानत का प्रयत्न करना होगा, आप हिम्मत रखें, अच्छे दिन नहीं रहे तो बुरे दिन भी नहीं रहेंगे, निश्चिंत ही निश्चिंत रहिए। कैद की सजा काटने वाले सावरकर जी कह रहे हैं कि आप जानते हैं कि आजन्मा जीवन भर के कैद का सजा काटने वाले सावरकर जी का स्मरण करें, पढ़ें, संगीत सुनें, खुश रहें। मैं फिर आऊँगा।
हारिए ना हिम्मत, बिसारिए ना राम को, जाही विधि राखे राम ताही विधि रहिए। ये चिट्ठी लिखी गई है भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा। अब तिहार में किसी के नाम यदि अटल बिहारी वाजपेयी के नाम चिट्ठी आती है तो आप कल्पना कर सकते हैं। अटल जी का कद प्रधानमंत्री बनने से नहीं बना, अटल जी का कद प्रधानमंत्री बनने से बहुत पहले बहुत बड़ा था। पंडित नेहरू ने उनके बारे में कहा था कि ये शख्स एक बार भारत का प्रधानमंत्री जरूर बनेगा। पंडित जी के बाद इंदिरा जी से भी उनके संबंध वैसे रहे। अटल भारतीय राजनीति के एक ऐसी शख्सियत थे जिनके बारे में बुरा कोई नहीं बोलता था। congress वाले भी कहते थे कि सही व्यक्ति गलत पार्टी में है। भारतीय राजनीति में यदि आज़ादी के बाद से आज तक एक व्यक्ति निर्विवाद चुना जाए तो वो अटल जी होंगे। उसी अटल बिहारी वाजपेयी ने बृजभूषण को ये चिट्ठी लिखी। ये चिट्ठी दिखाती है कि हताशा में हैं अटल जी और एक गलत व्यक्ति को टाडा में फंसाया गया है। इस बृजभूषण की पूरी कहानी जब आपने सुनी तो आपको लगा होगा कि कैसे यह व्यक्ति अन्याय के खिलाफ खड़ा रहा, महिलाओं के उत्पीड़न के खिलाफ खड़ा रहा, सनातन और राम के साथ खड़ा रहा, भारत के साथ खड़ा रहा। उसी व्यक्ति पर सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद अब फिर से एफआईआर दर्ज करने का निर्देश दिल्ली पुलिस को मिला है। दिल्ली पुलिस ने कहा कि हम जांच कर रहे हैं कि इनके खिलाफ एफआईआर बनता है नहीं, लेकिन वो जांच का समय लंबा लग गया और चूंकि बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ जो लोग मुहिम चला रहे थे वो भारत को गौरव दिलाने वाले लोग थे। वो पहलवान दुनिया के मंच पर तिरंगा फहरा करके भारत के तिरंगा का शान बढ़ाने वाले थे। तो सरकार विरोधी लोगों को अवसर मिल गया कि उन खिलाड़ियों के साथ खड़े होकर के सरकार को घेरने का। इसके बावजूद भी यदि बृजभूषण पे एफआईआर नहीं दर्ज हो रही थी तो कुछ तो बात होगी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद अब एफआईआर दर्ज कर लिया गया है। टाडा की पीड़ा ब्रज झेल चुके हैं। उन्नीस सौ बिरानवे के बाबरी मस्जिद के विध्वंस में भी एफआईआर उनके खिलाफ हो चुका हुआ है। ऐसे में इस ब्रज के बुरे दिन फिर शुरू हुए हैं। कई बार ये लगता है कि क्या सरकार को पहले इनके ऊपर एफआईआर दर्ज नहीं करनी चाहिए थी? इतनी बदनामी, सुप्रीम कोर्ट का ये आदेश लेने की ज़रूरत क्या थी? तो क्या सिस्टम को ये लगता था कि बृजभूषण पे जो आरोप है उसके खिलाफ साक्ष्य और सबूत कम है?
सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद सांसद बृजभूषण ने कहा है कि मैं जेल जाने को भी तैयार हूं, लेकिन सच निकल करके सामने आएगा। सच निकल करके सामने आएगा, लेकिन इस सच के सामने आने तक कितना समय गुजरेगा यह महत्वपूर्ण है। क्या बृजभूषण के कारण सरकार ने, मोदी सरकार ने अपनी कुछ साख गंवाई है? ऐसे समय में जब प्रधानमंत्री मोदी कहते हैं कि अन्याय किसी के साथ हम होने नहीं देंगे, उन महिलाओं को भरोसा दिलाया गया था, तो फिर बृजभूषण के खिलाफ एफआईआर क्यों नहीं हुआ? इन सवालों के घेरे में सरकार आई। लेकिन अदालत भी अक्सर कहती है कि किसी व्यक्ति का यदि अतीत अच्छा हो तो उसके खिलाफ कार्रवाई करने से पहले दस बार सोचा जाना चाहिए। हमने आपको अटल जी के उस पत्र को दिखाया। जेल में कई माफियाओं को कई लोगों के पत्र आए हैं, लेकिन जिसके पक्ष में अटल जी का पत्र आया हो और इस पीड़ा में कि जमानत हम आपको दिला नहीं पाए, चूँकि टाडा का केस दर्ज था, तो कम से कम बृजभूषण पर टाडा से बड़ा केस दर्ज नहीं है। अब की बार वो किस रूप में अपना अपने आप को निर्दोष साबित करेंगे, यह देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि टाडा के मामले में अदालत ने उन्हें बरी कर दिया, बाबरी मस्जिद विध्वंस में उन्हें अदालत ने बरी कर दिया। ये मामला भी फिर अदालत में है। बृजभूषण शरण सिंह की कहानी सुनाने का उद्देश्य यही था कि हम और आप इस सच से अवगत हो सकें कि पर्दे के पीछे, खबरों के पीछे की भी कुछ खबर होती है। ये कहानी सुनाने का उद्देश्य न किसी का पक्ष रखना था, न किसी के खिलाफ जाना था। इसका उद्देश्य एक सच से आपको अवगत कराने का था। ये कहानी आपको कैसी लगी, ये सच्ची कहानी आपको कैसी लगी, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।